नमस्कार में अहुदिवय बिहारी नियूस में आपका स्वागत है आज है 22 दुलाई दिन सोमवार खर्वके उबरने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर आजच्च शुरू हो रहा सावन जाने सावन महामे सिवलिंग पर जल चरहाने का महत्व आजच्च शुरू होगा बिहार विधान मंदल का मौनसून सत्र राजे में एक गबरन से अधिक पुल की हालत खराब सर्वे में हुए कई खुला से बिहार में आई एक और बड़ी आईटी कंपनी बियाडा ने उपलब्द कराई जमीन सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बचों का अधहार सिडिंग अनिवार है इस आसान स्टेप्स की मदद से घर बैठे बनवा सकते हैं ऑनलाइन डासन कार्ड हर्मन प्रीत और रीचा घोस की तुफानी पारियों के दम पर महिला क्रिकेट टीम ने यूएईपे की सांदार जीत अब चले वरतने अब तक के 25 बरी खबरों के और विस्तार से रेल्वे ने दस भी पास उमिद्वारों के लिए निकाली भरती रेल्वे द्वारा 2424 पदों पर भरते निकाली गई है भरती के लिए आविदन प्रेक्रिया सुरू है और आविद विस्त अंकों के साथ दसभी पास किया हो साथ ही संबंधित ट्रेड में NCVT या SCVT द्वारा जारी राष्टे व्यापार प्रमान पत्र प्राप्त किये हो उमिद्वारों के आईू सीमा 15-24 वर्स के बीच में होनी चाहिए उमिद्वारों का चैन मेरिट लिस्ट और डॉक् प्रमान माह में सिबलिंग पर जल चरहने का महत्व आज 22 उलाई से भगवान भोलेनाद का प्रिय महीना सावन का आरंभ होने जा रहा है सोमवार को आरंभ होने जा रहे स्रावन महीने कांत 19 अगस्त को होगा बदादे कि हिंदू धर्म को मानने वाले लोग इस महीने में जीवन साथी के प्राप्ती होती है और साथी जीवन में सुक सम्रिधी बढ़ती है इस बार सावन महीने में पांच वर्स बाद पांच सोमवार का अदभुत सैयोग बन रहा है जिसमें दो क्रिस्ट पक्ष और तीन सुकले पक्ष में होंगी बता दे कि पौरानी कथाओं के जीवन महीने में ही समुंद्र मंधन किया गया था और समुंद्र मंधन के बाद जो हला हल विस निकलाओ से भगवान संकर ने अपने कंठ में समाहित कर स्रिष्टी की रक्ष की थी और विसके प्रभाब को कम करने के लिए उन्हें देवी देवताओं ने जलार्पित किया थ आज चे शुरू होगा बिहार विधान मंडल का मौनसून सत्र आज यानी 22 जुलाई से बिहार विधान मंडल का मौनसून सत्र शुरू होने जा रहा है आज सोमवार्ष से शुरू होकर 26 दुलाई तक चलने वाले से सतर के दोरान दोनों सदनों में पांच मांच बैठके होंगी मौनसून सतर के पहले दिन राज़िपाल द्वारस विक्रित अध्या देसों की प्रती को सदन के पठल पर रखा जाएगा इसके साथ ही दोजा 24-25 का पहला अनुपूरक बज़ट सरकार की तरफ से पेश किया जाएगा इसके बाद 23-24 दुलाई को राजकी विध्यक और अन्य राजकी कारे किये जाएंगे इसके अलावे 23 दुलाई को ही विध्यान परिसद में गैर सरकारी संकल पर भी पेश होंगे और 24-25 दुलाई को राजकी विध्यक सदन में लाए जाएंगे 25 दुलाई को विध्यान सभा में प्रतम अनुपूरक बज़र पर बाद विवाद और वोटिंग होगी इस दौरान वी न्योग विध्यक पर भी मुहर लगेगी और सत्र के आखरी दिन 26 दुलाई को सदन में गैर सरकारी संकल पर पेश किये जाएंगे बिहारी बर्थरे स्पेसल में आज हम बात करेंगे हम सर्मा के बारे में ये एक भारती अभिनेता हैं इनका जन माज के दिन वर्ष 1889 में बिहार में हुआ था इन्हें सबसे ज़्यादा प्रसिद्धी महा भारत में कर्ण के किरदार से मिली इनके और भी कई प्रसिद टीवी कारिकरम रहें जिसमें ब्रह्म राक्षष में रिसब स्रीवास्तर की भूमी का और विक्रम बैताल की रहस्ते गाथा में विक्रमा दिते की भूमी का सामल है इसके लावे न्होंने कई फिल्मों में भी काम किया है जिसमें करले प्यार करले में जसकी भूमी का धूप छाओ सकती एक्टिंग का भूत आदीश सामल है बिहार में कावरियां पत पर परेटन विभागने की खासते यारी बिहार में आज सुमवार से शुरू होने जा रहे स्रावनी मेला धोजा 24 को देखते हुए इस साल कावरियों की सुवधा के लिए चार जगों पर बारो सो बेड की टेंट सिटी का निर्मान किया गया है बांका के अब रखा में 600 बेड और मुंगेर के खेरा में 200 बेड के अलावे इस साल पहली बार भागलपुर के सुल्तान गंज और धोवई में भी 200-200 बेड की टेंट सिटी बनाए गया है परेटन मंत्री नितीस मिस्रा ने बताया है कि स्रधालों के सुवधा को लेकर कावरियां अपत पर 12 आस थाई परेटक सूचना केंद्रों का निर्मान कराया गया है इसके लावे परेटन मुख्याले में 24 घंटे टॉल फ्री कॉल सेंटर 18-03-09-677 का संचालन किया जाएगा जाने कैसे बना सकते हैं पाथ साल से कम उम्रिके सिस्वों का बाल आधार काड भारत में आधार काड का एक एहम दस्ता वेज है जो हर भारतिय के पास होना अनिवारे है इसके बिना कोई भी सरकारी काम होना एक प्रकार से आज संभव है आधार काड का अब छोटे बच्चों के पास होना में बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि अब इस्कूल में दाखेले के लिए भी अधार कार अनिवारे हो गया है आधार कार बनाने की कोई नियूंतम आयू नरधारित नहीं की गई है भारती विसस्ट पहचान प्राधिकरन ने कहा है कि नवजात सिसू का भी अधार कार बनवाया जा सकता है भारती विसस्ट पहचान प्राधिकरन के अनुसार पांच साल के कम्र उम्र के बच्चों का बाला अधार कार बनवाने के लिए किसे भी प्रकार की कोई फीस नहीं लगती है खास बात यह कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों का बाला अधार कार बनाने के लिए बायो मेर्ट्रिक भी नहीं ली जाती है और रेटीना भी स्कैन नहीं किया जाता है मगर पांच साल से अधिक उम्र हो जाने के पश्याद बच्चे का फिर से आधार कार्ट बनवाना पड़ता है बाल आधार कार्ट बनवाने के लिए UIDI के आधिकारिक वैबसाइट UIDI.gov.in पर विजिट कर रजिस्टेशन कर सकते हैं राजी में एक दर्जन से अधिक पुल की हालत खराब सर्वे में हुए कई खुला से पिछले दिनों बिहार में लगातार एक के बाद एक करके बारस से अधिक पुल के धरा साही हो जाने के बाद नितिस सरकार की जमकर किरकिरी होई थी और सभी विपक्षी पार्टियों ने सरकार पर जमकर हमला बोला था वहीं इस घटना के बाद अब नितिस सरकार द्वारा राजी के पुलों का हेल्थ कार्ड बनाया जा रहा है इसके लिए राजे के सबे पुल पुलियों का सर्वे करवाया जा रहा है आज तक के हुए सर्वे में कई चौकाने वाले तथ निकल कर सामने आए हैं अब तक हुए पुलों के सर्वे में 12 स्यधिक पुल जरजर पाए गये हैं जिन्हें मरम्मत की ततकाल जरूरत है इसमें देरी होने की परिस्तिती में फिर से कोई अन्होनी होने के समभाव ना है पुल द्वस्त होने के साथ ही जान माल को भी खत्रा हो सकता है हालांकि जरजर इस्तिती में पाए गये दरजन भर पुलों को बचाने के लिए पथ निर्मान में भाग इनकी मरम्मत की प्रक्रिया में जुट गया है बदा दे कि अब तक 800 से अधिक पुलों का सर्वे कारे पूरा हुआ है वहीं इस माह के अंत तक राजी के सभी 700 पुलों का सर्वे कारे पूरा करने का लक्ष है बिहार में आई एक और बरी कंपनी आई-टी कंपनी बियाडा ने उपलब्द कर आई जमीन एस या में डेटा सेंटर के शेतर में बरी कंपनी के रूप में सुमार कंपनी कंट्रोल S अब बिहार पहुँच गई है पटना के पार्टली पुत्रा इंडर्स्ट्रियल एरिया में बियाडा द्वारा S कंपनी को एक एकर जमीन उपलब्द करवाया गया है बता दे कि कंट्रोल S कंपनी को डेटा सेंटर वा क्लाउड कंप्यूटरिंग के शेतर में विसस्टता हासल है और ये पहला ऐसा अफसर है जब स्वेतर में काम कर रही कोई बहुराश्टे कंपनी ने बिहार में अपना काम आरम किया है कंट्रोल S कंपनी के देश में से 15 से अधिक डेटा सेंटर है ये फॉर्चून कंपनियों की सूची में सामिल 200 और 200 बहुराश्टे कंपनियों को अपनी सिवा उपलब्द करवा रही है बता दे की राज सरकार द्वारा अब जब से आईटी सेक्टर की कंपनियों को बियाडा के माध्यम से जमीन उपलब्द कराने का निर्ने लिया गया है तब से ही बिहार में आईटी कंपनियों ने दिल्चस्पी लेना आरभ किया है बिहार पैटन में आज हम बात करेंगे नवलखा पैलस के बारे में ये पैलस राजनगर पैलस के नाम से भी जाना जाता है जो बिहार के मधुबनी के पास राजनगर में अस्तित है इसका नर्मान दर्भंगा के महराजा रामिस्वर सेंख द्वारा करवाए गया था इसकी नकासी देखते बनती है इसका काली मंदिर हाथी दात और सफेद संगमर्मर से बना है जो ताज महल जैसा दिखता है पौर्टिकों में सिमेंट से बने चार हाथियों पर खरे महराब है और कथित तोर पर ये भारत में पहली सिमिंट सरचनाओं में से एक है सबसे पुरानी जिवित मिथला पेंटिंग महल के गसोनी घर में पाई जाती है महराजा की बेटी की शादी के अफसर पर 1919 में निर्मित महल के बहुत कम लिखे दिया फोटोग्राफिक रिकॉर्ड है सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों का अधार सिडिंग अनिवारे आधार सिडिंग करवाना सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए निवारे कर दिया गया है यदि बच्चों का आधार सिडिंग होता है तो सरकारी योजनाओं का लाग इन बच्चों तक पहुंचाने में आसानी होगी साथ ही जिन बचों का स्कूल में दोहरा नमंकन करवाए गया है वे भी आसानी से पकर में आ सकेंगे प्राथमिक सेक्षवा निदेशक मितलेश मिस्री ने भी सभी जिलों को इस संबंध में निर्देश जारी कर दिये हैं निर्देश जारी करते पे उन्होंने बताया है कि बचों के आधार कार बनवाने में उनके अभी भावकों को किसी प्रकार की परिशानी ना हो, इसके लिए राजी के प्रतेक प्रखंड में दो आधार केंद्र काम कर रहे हैं, दोनों ही आधार केंद्र पर हर प्रखंड के दो तो अलग-अलग स्कूल में चल रहे हैं अब तक सरकारी स्कूलों के 67 प्रतिसत बच्चों के आधार कार्ड बन चुके हैं बैड न्यूस फिल्म में नेहार सर्मा ने भी निभाई एहम भूमी का बैड न्यूस मूवी सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है इस फिल्म के गाने और ट्रेलर को ओडियंस की तरब से लगातार सांदार ट्रतिक्रिया मिल रही है इस फिल्म में वैसे तो विकी कॉसल, त्रिप्ती, डिम्री और एमी विर्क के अलावे बिहार से अपना संबन रखने वाली नेहा सर्मा ने भी अपनी एहम भूमी का अदा की है इस फिल्म में नेहा सर्मा बेहदी खूबसूरत लग रही है इसी के साथ पान किसानों का नुदान का लाव देने की प्रेक्रिया भी बदली जाएगी इससे लेकर क्रेसे विभाग ने अपनी तयारी शुरू कर दी है पान किसानों का बैंकों से समन व्यास थापित किया जाएगा साथ इनका किसान क्रेडिट कार्ड भी वनेगा पान किसानों की आर्थिक स्थिति अच्छी हो इसके लिए अच्छादन शेतर का विस्तार करने की पहल भी की जाएगी इस संबंध में क्रिसी मंत्री मंगल पान्डे ने बताया है कि वितिय वर्स 2026 तक पान विकास योजना के तैट कुल 42.50 हेक्टेर में पान के शेतर विस्तार के लिए 5 करोर रुपए के स्विक्रती दी गई है पान की खेती को बढ़ावा देने के लिए और किसानों की आई में व्रिधी के लिए बरेजा के निर्वान कनुदान प्रावधान किया गया है इन असाने स्टिप्स की मदद से घर बैठे बनवा सकते हैं ऑनलाइन रासन कार्ड अगर आप भी ऑनलाइन रासन कार्ड बनवाना चाहते हैं तो IPRD बहार ने इसे बनवाने की प्रक्रिया साज्या की है ओन्नाइन डासन कार्ड बनवाने के लिए सबसे पहले आपको rconline.bihar.gov.in पर जाना होगा फिर यहां मेरी पहचान नाम का एक डायलोग बॉक्स खुलेगा अगर आप यहां नए यूजर है तो sign up for मेरी पहचान पर क्लिक करेंगे फिर अपने परिवार के मुख्यों सदत सयानी मुख्या का नाम registration form पर भरेंगे mobile number डाल कर gate OTP के option पर क्लिक करेंगे फिर OTP इस पर submit कर दे फिर form में मांगी कई जानकारी साजा करें अब आप यहां registered हो जुके हैं अब यहां portal पर ID, password डाल करें से login कर ले search engine में रासन कार्ड लेकर search करें फिर यहां login करें new apply पर क्लिक करें फिर अपना area अर्बन है या ruler यह select करें अब आविदन form भरें फिर परिवार के सदस्यों के नाम आड़ करें सभी दस्तावेजों को scan करके upload करें अब submit बटन पर क्लिक कर दें फिर यहां आविदन की रसीद या print अपने पास सुरक्षित रखलें आपके आविदन पूरी हो जाएंगे बिहार में नीजी फार्मसी और पारा मेडिकल में दाखिले के लिए होगी संयुग्ध प्रत्योगिता परेक्षा अब बिहार में नीजी फार्मसी और पारा मेडिकल संस्थानों में नामंकन का नियम बदल गया है अब संयुग्ध प्रत्योगिता के आधार पर ही नीजी फार्मसी और पारा मेडिकल संस्थानों में भी नामंकन होगा परेक्षा बिहार स्वास्त विज्ञान के संख्या अस्तर और अंग कित्यादी तैग किये जाएंगे नेजी नर्सिंग फार्मेसी और पारा मेडिकल संस्थानों में नामंकन के लिए चात्र 19 अगस्त तक नामंकन कर सकते हैं विस्व विद्याले की वेबसाइट buhs.ac.in पर फॉर्म भरने के सुवधा उपलब्ध है परिक्षा के दिती 8 सितंबर है प्रदेश में एक बार फिर से मौनसून सक्रिय होने के आसार बिहार में एक बार फिर से मौनसून के सक्रिय होने के संभावना जटाई जा रही है बीदे कई दिनों से प्रदेश में बारिस का सिलसिला रुका हुआ है दिस वज़ ons से उमस भरी गर्मिय से लोग परिशान है वर्सा नहीं होने के कारण खेती किसाने के कई काम भी प्रभावत हुए हैं आज भी प्रदेश में कुछ जगों पर बारिस की संभावना जताई गई है आज प्रदेश में अधिक्तम तापमान 36-38 डिगरी और कुछ जगों पर 34-36 डिगरी रहने की संभावना है वही नियुंतम तापमान 26-28 डिगरी रहने की बात कही गई है लाखो रुपे की अव्याद निकासी करने वाला साइबर अपराधी हुआ गिरफ़तार लाखो रुपे की अव्याद निकासी कर ट्रांजक्शन करने वाले आरोपी मंगरु पासवान को बिहार के गया में साइबर थाना के पुलिस ने गिरफ़तार कर लिया है इसकी जानकारी एक प्रेसवारता के जरिये उपाधिक्षक साथाना अध्यक्ष साग्षी राय ने दी है इस दोरान साइबर उपाधिक्षक सा थाना अध्यक्ष ने जानकारी दे कि 20 मार्च 2024 को वादी के द्वारा साइबर थाना में लिखित आविदन दिया गया था कि इनके PNB खाता से अज्यात वैक्ति की द्वारा करी ट्रांजक्षन कर 5,00,00,26,0,75 रुपे की अवैध निकासे की गई है इस कांड को लेकर एक विसेश टीम का गठन हुआ जिसके बाद इस मामले में सनलिप तारोपी की गिरफतारी के लिए तखनीके नो संधान किया गया इस दोरान पता चला कि वादी का पैसा जिस खाते में ट्रांसफर किया गया है वो खाता सिंट्रल बैंक ओफ इंडिया गया का है जिसके बाद ये कारवाई की गई कि नीट पेपर लीक मामले में cb i के विस्यश अदालत ने बरहाई रौकी की रिमांड अवधी नीट पेपर लीक मामले में रविवार को cb i n ने पठ्टना में कुल 9 अरोपियों को रिमांड पर लेकर उनसे पूचताच की है दिन में से चार पठ्टना एम्स की स्टूड क जबकि एक राजी रिम्स की छात्रा है इसके लावे बिचौल ये सुरेंद्र पंकज राजू रौकी से भी पूछताज की गई है सीबी आई को स्टूडेंट्स पर सक है कि परिक्षा माफिया ने इन से प्रस्नपत्र सॉल्व करवाए थे सुरेंद्र स्टूडेंट्स और परिक्षा माफिया के बीच मिडल मैन है जबकि पंकज पर प्रस्नपत्र चोरी का रोप है वहीं रौकी संजीव मुखिया का रिस्तेदार है जिस पर सक है कि इसने जार्खन में स्टूडेंट्स से पेपर सॉल्व करवाए और उसके बाद अभ्यरतियों को रटने के लिए दिया इन आरोपियों से आगे में पूछताच जारी रहेगी वहीं सनीवार को पटना में CBI के विसेश अदालत ने रौकी की रिमान रवधी को चार दिन के लिए और बरहा दिया है रौकी की निसान देही पर CBI लगतार संजीव मुखियां को पकरने के लिए कारवाई कर रही है जाने क्या है RBI की रिसर्च इंटरंसिप स्कीम युवाओं को होगा फाइदा देश के युवाओं के लिए देश के कई संस्थानों द्वारा अलग-अलग स्कीम चलाए जाते हैं जिसके तहत उन्हें जॉब ओफर्स और इंटरंसिप ओफर्स मिलते हैं ऐसा ही कि स्कीम रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया यानि की RBI द्वारा भी चलाई जाती है इसका नाम है रिसर्च इंटरंसिप इंडिया जाते हैं एकोनॉमिक्स, बैंकिंग या पाइनस के शेतर में अपना करियर बनाने के इच्छा रखने वाले युवा इस स्कीम के लिए आविदन कर सकते हैं आविदन करने के लिए आविदक के पास बैजलर्स डिग्री होनी जरूरी है, इसके साथ ही एक साल की मास्टर्स या फिर बीटे किया बीई डिग्री भी होनी जरूरी है, हर साल RBI केस स्कीम के तहत 10 इंटर्न्स को चुना जाता है, जिसकी अब दी 6 महीने की होती है और इसे ब विद्याले के तरज पर अब भागरपुर के विक्रम सिला विस्व विद्याले का भी पुर्णो द्वार किया जाएगा, भाजपा प्रदेस अध्यक्ष और उप्मुखे मंत्री समराठ चौधरी ने इसकी घोसना की है, समराठ चौधरी ने कहा है कि इसक्षा के प्राचीन के इंद्र विक्रम सिला विस्व विद्याले को अंडिए सरकार गौरपसाली बनाएगा, आम बजट पेस होने से पहले जदियों ने बेज़ेपी की बरहाई टेंसर, के इंद्र सरकार तेज ऊलाई को अपना आम बज़यपी की देंसर ब़ड़ सकती है, क्योंकि इस आम प्रदेश को विसेश राजे का दर्जा देने की मांग उठाई है। उठाई को विसेश राजे की मांग उठाई है। हर्मन प्रीत और रीचा घोस के तुफानी पारियों के दम पर महिला क्रिकेट टीम ने UAE पे की सांदार जीत रविवार को भारत और UAE की बीच खेले गया एसीया कब दोजा 24 के मैच में भारती एक महिला क्रिकेट टीम ने सांदार जीत की है और साथी रीचा घोस और कप्तान हर्मन प्रीत की तुफानी पारी के दम पर भारत ने वो मुकाम हासल किया है जो टी-20 इंटरनेस्टल में अभी तक किसी को भी हासल नहीं था एसीया कब दोजा 24 में टीम इंडिया ने यूए के खिलाफ खेले जा रहे मैच में नरधारित 20 ओवर में 5 विकेट खोकर 201 रन बनाए हैं रीचा ने 29 गेंदों में 12 चौकी और एक छक्की की मदद से नाबाद 64 रनों की पारी खेली वहीं कप्तान हर्वन प्रीत ने 47 गेंदों पर साथ चौकी और एक छक्की की मदद से 66 रन बनाए इन दोनों की पारीयों की दम पर भारत ने महिला क्रिकेट में पहली बार टीटवेंट इंटरनेस्टल में 200 से अधिक का स्कोर बनाया है कई कानों से दर्जे भारत इत्यास में आज की तारीक आज के दिन वर्ष 1908 में भारत के पहले कुसल पाइलट इंडरेलाल राय प्रथम जर्मनी से हुई लडाई में मारे गये थे आज के दिन वर्ष 1947 में सम्विधान सभा ने तिरंगे को देश के राष्टित भज के तौर पर अंगिकार किया था आज के दिन वर्ष 1981 में भारत के पहले भूस तीर उपगरा एपल ने कारी करना शुरू किया था आज के दिन वर्ष 2012 में प्रनव मुखर जी भारत के तिरहवे राष्टपती निर्वाचित हुए थे आज के दिन वर्ष 1665 में संदीप पांडे का जन्व हुआ था ये एक रेमन मैक से से पुरसकार से सम्मानित प्रस्थ भारतिय सामाजी कारे करता थे आज की वर्ष खबर में हम बात करेंगे टेक्स पेर्ष के पास पहुंच रहे इस फेक मैसेज के बारे में इन दिनों टेक्स पेर्ष को चुना लगाने के लिए कुछ साइबर फ्रॉड फेक मैसेज भेज रही है अब ही हाल में एक व्यक्ति को इनकम टेक्स रिफंड मैसेज मिला था जैसे ही उसने लिंक पर क्लिक किया उसने उसका फोन हैक हो गया और उसके अकाउंट से करीब डेज लाक रुपे गायब हो गया इसलिए अगर आपको इस तरह के मैसेज मिलते हैं तो आप इससे अलर्ट रहें किसी तरह के लिंक को क्लिक ना करें किसी तरह के अंजाने आप को डाउनलोड ना करें इस खबर को Income Tax इंडिया की तरब से सेर किया गया है जिसे P.I.B. Fact Check ने भी रिपोस्ट किया है गूगल मेटा एक्स और टेक कंपनियों को उनके प्लेट्फरम पर इलेक्ट्रोनिक्स और सुचना प्रद्दोगी की मंत्राले ने बच्चों की उम्र वेरिफाई करने की तरीके को खुजने का फर्माद जारी किया है यह जानकारी मनी कंट्रोल के एक रिपोर्ट में मिली है इस रिपोर्ट के मुताबिक मंत्राले ने स्टाफ तोर पर कहा है कि सरकार की तरफ से इन टेक कंपनियों को प्लेट्फरम पर बच्चों की उम्र वेरिफाई करने का कोई तरीका नहीं बताया जाएगा इसकी बज़ाए सरकार की तरफ से इन कंपनियों को सला दी गई है कि ये कंपनियां खुद ही अपने टेक इनेबल तरीकों को खोजे जो कि डिजिटल परसनल डेटा प्रोटक्शन एक्ट को ध्यान में रख कर त्यार किये जाए इस पर विसेश चर्चा के लिए आईटी मंत्राले द्वारा एक बैठक भी आयुजित हुई थी हम प्रेजिटन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बिपेस से बिहार पुरी जरूरुगा समेत ऐसे सी जैसे अन्य प्रतोगी परक्शों में काम आएंगे पूछे के पांच सवालों में आपने कितना सहीं उतर दिया है यह हमें कॉमेंट में लिखका जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है निम्न में से किसनि नंद वंस की राजा घनानंद को पराजित करके मौरे वंस की अस्थापना की थी आपसन ए है बिन्दुसार आपसन वी बिंबिशार आपसन चंद्रगुप्त मौरयों नीव आसोक इसका सहीं तर हैं चंद्रगुप्त मौरयों च्रिति ये बहुत संगितिके अध्याक्स कॉन थे ओपसन आजाट सतरू पिछा कि हैर ओपसन वी वाम्ग पुत string Canadian option D is a हालीमिन नेलसन मंदेला दिवस कमनाय गया है option सोले जुलाई आप्शन B हरियाना आप्शन C है महाराष्ट्र आप्शन D है उत्तरपदेश इसका सहीं तरह है महाराष्ट्र हाली में भारत की पहली राष्टि नार्कोटिक्स हेल्प लाइन M.A.N.A.S का सुभारंप किस ने किया है आप्शन A उम बिड़ला आप्शन B है द्रापदी मूर्मू आप्शन C हमित साह आप्शन D है संजीव कुमार इसका सहीं तरह हमित साह इसके साहीं से जने के नाम है किया आप किसी सरकारी योजना का लाव उठा रहे है हम इक कॉमेंट में लिख का जरूर बताए आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते हैं बिहारी न्यूज और साथ ही गर आप यूटूब से देख रहा हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब पनाब आप फेस्बूक से देख रहा हैं तो फेच को फॉलो करना ना भूल धन्यवाद